Hey guys, welcome to my channel be natural Khushi. आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ, आप घर बैठे आप अपने बालों को बरगंडी कलर कैसे कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपके बालों में रेड कलर आए तो आप रेड कलर भी पा सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपके बालों में मैरून कलर आए तो मैरून कलर भी मिल जाएगा। कुछ अलग अलग तरीके मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। और जिनके बालों में वाइट हेयर की प्रॉब्लम है उनके बालों में वाइट हेयर की जो प्रॉब्लम है उसको भी रिमूव कर देंगे, क्योंकि अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपके बालों से वाइट हेयर की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। और जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, समय से पहले उनके बाल बहुत ज़्यादा पकने स्टार्ट हो गए हैं और बालों में डैंड्रफ वगैरह की प्रॉब्लम है, आपका हेयर ग्रोथ नहीं हो रहा है, सर्दी के वजह से आपके बाल जो हैं बहुत ज़्यादा फ्रिजी रफ रहते हैं, बहुत ज़्यादा आपके बालों में खुजली वगैरह है, किसी तरह का कोई भी इन्फेक्शन वगैरह है, तो वो सारी चीज़ें आपके बालों से दूर होगी और आपके बालों को मिलेगा काफ़ी अच्छा सा hair colour और आपके बालों में काफ़ी अच्छी सी शाइनिंग देखने के लिए मिलेगी। सो गाइस, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले हमने लिया है आंवला। आंवला अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश लीजिए, क्योंकि इसका भी बेनिफिट हमें बहुत ही अच्छा सा मिलता है। हमारे बालों में जो ग्रे हेयर की प्रॉब्लम रहती है उसको दूर करता है और हमारे बालों में अच्छा सा चमक एंड शाइनिंग एंड स्मूथनिंग लाता है। सेकेंड हमने लिया है यहाँ पे चाय की पत्ती। चाय की पत्ती जो होती है आपके बालों में कलर तो प्रोवाइड करते ही करती है और आपके बालों को शाइनिंग, स्मूथनिंग, घना काफ़ी अच्छा ये भी वर्क करता है आपका हेयर ग्रोथ करने के लिए। थर्ड हमने लिया है यहाँ पे करी पत्ता। करी पत्ता का बेनिफिट आपको पता होगा कि ये आपके बालों में नए बाल उगाते हैं। आपके बालों का हेयर रूटीन जो होता है अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हो तो अगर आप करी पत्ता का पानी यूज़ कर रहे हो तो आपके बालों में सारी भरपूर मात्रा में मिल जाती है, तो आपको ज़्यादा हेयर केयर करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। अगर आपके बहुत ज़्यादा वज़न बढ़ गए हैं, अगर आप चाहते हो वेट लॉस करना, तो आप इस कंडीशन में भी करी पत्ता का यूज़ कर सकते हो। तो करी पत्ता आपको वेट लॉस यूज़ करने के लिए कितना चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो आपको सुबह खाली पेट 5 से 7 या 8 से 9 ले लीजिए पत्ते, उसको अच्छे से चबा चबा के गुनगुने पानी से खा के उसको निगल जाइए। फिर ऐसा करते रहिए आप, महीने भर में देखिएगा कि आपके वेट लॉस में आपको ज़रूर से ज़रूर फ़र्क दिखने के लिए मिलेगा और काफ़ी अच्छा सा आपका वेट लॉस भी होगा, आपके शरीर में चमक भी आएगी। क्योंकि अगर हम ऊपर की सतह से अगर कोई भी चीज़ करते हैं, अगर अंदर की चीज़ों से अगर मतलब खा के उसको करें तो हमें अंदर से ताकत मिलती है, अंदर से चमक आती है और ऊपर से तो करना ज़रूरी होता ही होता है। तो ऐसा कीजिएगा। फिर हम अब चलते अपने रेमेडी के तरफ। तो हमने यहाँ पे 1 से 1.5 गिलास पानी लिया था। जितना भी इंग्रेडिएंट था सारा इंग्रेडिएंट हमने इसमें डाल दिया। इसको ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 9 मिनट तक उबालना है, स्लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे नहीं। हाई फ्लेम पे इसके जितने भी विटामिन्स रहेंगे वो सारे जल जाएंगे। स्लो फ्लेम पे इसके जितने विटामिन्स रहेंगे वो सारे प्रॉपर इस पानी में आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा जो है वो बन के तैयार हो गया है पानी। अब आप इसको छान लीजिए। छानने के बाद से जो आपका पानी का कलर है वो देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा पानी का कलर आया है हमारे। सो मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि बाहर बहुत ज़्यादा वॉइस हो रहा है तो आप लोग उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा, आप लोग वीडियो पे ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे हमने इस पानी को बना के तैयार किया है। तो अगर आप चाहो तो इसको ऐसे डायरेक्टली अपने बालों में अप्लाई कर सकते हो। अगर जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है हेयर फॉल की, वो यहाँ पे उसमें थोड़ा सा शैम्पू ऐड कर ले। तो यहाँ पे हमने लिया है आंवला सीकाकाई रेठाकाई जो शैम्पू है वो हमने लिया है। इसमें vitamin B, vitamin E, vitamin C सब कुछ इसमें अवेलेबल है और आपके बालों को ये अच्छे से शाइनिंग एंड स्मूथनिंग रखता है। तो अगर आप चाहो तो इसको मीशो से परचेज़ कर सकते हो, ये मीशो पे अवेलेबल है, तो वहाँ से आप ले लीजिए। फिर उसके बाद सिर्फ इस पानी में आपको डाल देना है 1 चम्मच के अराउंड। 1 चम्मच आप डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी लेने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप हर्बल शैम्पू यूज़ कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मत यूज़ कीजिए। यहाँ पे हमने ले लिया इसको। आप जितना मिक्स करोगे उतना ज़्यादा इसमें से झाग बनते जाएगा। इसको आप चाहो तो एक डिब्बे में भर के रख लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन के लिए, उससे ज़्यादा मत रखिएगा। जब आपका 15 दिन हो जाएगा फिर उसके बाद से आप क्या कीजिएगा, दूसरा बना के फिर रख लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको लगाना कैसे, सबसे पहले जब आप बाल धोने जा रहे हो अपना, तो कोई भी शैम्पू मत यूज़ कीजिए। इसी शैम्पू से आप अपने बालों को धोइए। आप देखिएगा कि आपके बालों में जो प्रॉब्लम थी वो दूर हो गई, आपके बालों की जो हेयर फॉल की प्रॉब्लम थी वो दूर हो गई, बल्कि आपके बाल रुक गए हैं और आपके बालों में घनापन भी आना स्टार्ट हो जाएगा। थर्ड जो है वो है हमारा यहाँ पे हमने जो पानी बना के तैयार किया उसको लेना है। अगर घर का तेल है तो आप ले लीजिए, अगर नहीं है तो आप कोई भी ऑयल ले सकते हो जो आपका फेवरेट ऑयल हो, इसमें डाल दीजिए। तो हमने यहाँ पे लिया है सरसों का तेल, मेरा घर का बनाया हुआ है। तो ये यहाँ पे जो नीचे जम जाता है ना तो थोड़ा थोड़ा, तो वही आपको वाइट वाइट दिख रहा होगा। तो आप लोग उसके लिए कमेंट मत कीजिएगा कि ये क्या है, सरसों का तेल ही है। तो इसको आप अच्छे से इसमें डाल के 1 चम्मच के अराउंड मिक्स कर दीजिए। क्वांटिटी आप ज़्यादा कम कर सकते हैं जितना आपका पानी है। इसको आप नाइट में लगाइए, सुबह में आप अपने बालों को अच्छे से साफ़ कर लीजिए।
आप देखिएगा कि आपके बाल बहुत ज़्यादा शाइनिंग एंड रेशम के जैसे आपके बाल जो हैं मुलायम हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है हिना मेहंदी, आप कोई भी मेहंदी ले सकते हो अपने बालों के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद से आपको लेना है यहाँ पे ऑरेंज पील पाउडर। ऑरेंज का छिलका चाहो तो आप सुखा के उसको पीस के रख सकते हो पाउडर बना के, अगर चाहो तो ऑरेंज का मिलता है, मीशो पे अवेलेबल है, आप ले सकते हो। फिर उसके बाद से हमने लिया है भृंगराज। भृंगराज पाउडर जो होता है ये आपके बालों का नए बाल उगाने में हेल्पफुल होता है और आपके बालों को मजबूत करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। फिर उसके बाद से हमने लिया है रीठा पाउडर। रीठा पाउडर अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आप इसमें 1 चम्मच शैम्पू ऐड कर सकते हैं। अगर शैम्पू नहीं करना चाहते तो आप रीठा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। रीठा आपको आपके बालों को soft and shining and smoothening बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ऑरेंज जो हमने पिल पाउडर लिया है वो जो है आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा कलर प्रोवाइड करेगा और आपके बालों को गिरने से रोकेगा, आपके बालों में नए बाल उगाएगा, वो झड़ने से रोकेगा, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और कलर भी आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। जिनके बालों में वाइट हेयर की प्रॉब्लम है वो यहाँ पे आयरन के बर्तन में बनाएंगे। आयरन के बर्तन में बना के इसको ओवरनाइट के लिए रखें या फिर 2 दिन के लिए रखें। अगर 2 दिन के लिए रख रहे हो तो आपका मेहंदी और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा और आपका hair colour जो है वो फर्स्ट टाइम में ही आपको दिख जाएगा। काफ़ी अच्छा सा hair colour आपको देखने के लिए मिलेगा। जो हमने पानी बनाया है उस पानी को भी आप आयरन के बर्तन में ही बनाइएगा, इससे आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा थिकनेस और कालापन देखने के लिए मिलेगा। आयरन आपके बालों में भरपूर मात्रा में मिल जाएगी। तो यहाँ पे हमारा हो गया ब्लैक बालों के लिए। अब हम बात कर लेते हैं जिनको बारगंडी कलर चाहिए। बारगंडी कलर वालों के लिए है, आप चुकंदर का जूस निकाल लीजिए। चुकंदर का जूस निकाल के इसमें आप डाल दीजिए अराउंड 5-6 चम्मच के अराउंड, बड़ी चम्मच से। फिर एक चुकंदर का जूस अगर आप निकाल के इसमें डाल दोगे तो काफ़ी अच्छा सा कलर देखने के लिए मिलेगा। और जिनको ब्राउन कलर चाहिए वो यहाँ पे ये पैक जो हम बना रहे हैं इससे आपको काफ़ी अच्छा सा ब्राउन कलर देखने के लिए मिल जाएगा। जिनको रेड कलर चाहिए वो यहाँ पे कॉफ़ी का यूज़ कर सकते हैं। कॉफ़ी आपको 2 से 3 चाहिए और चुकंदर का जूस भी आपको इसमें ऐड करना होगा, जिससे कि आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा रेड कलर देखने के लिए मिलेगा। सो अगर नहीं समझ आ रहे तो आप लोग कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। मैं वैसे भी क्लियर करना चाहती हूँ कि मतलब मैं इतना स्लोली बोलती हूँ कि आप लोग को समझ में आ जाए पूरी बात। इसके लिए मेरी वीडियो जो है थोड़ी लंबी होती है, तो आप लोग घबराइए ना, क्योंकि आप लोग को पूरा जानकारी ज़रूरी है जानना, तभी आप लोग को अच्छा सा कलर देखने के लिए मिलेगा। सो हमारा मेहंदी जो देख सकते हो इसको हमने बना के रख लिया, काफ़ी अच्छा सा इसका कलर भी आ गया है। अब हम इसको रख देंगे ओवरनाइट के लिए।
जब भी आप इसको ओवरनाइट के लिए रख दोगे तो आप बाद में कलर देखोगे तो देख के खुद ही हैरान रह जाओगे कि इतना अच्छा सा कलर कैसे आया। जिनके बालों में जो प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम आपकी इस मेहंदी से चली जाएगी। सो देख सकते हो यहाँ पे हमारी मेहंदी का जो कलर है वो ये तो बिल्कुल से चेंज हो गया है। बस यहाँ पे हमने क्या किया था कि चुकंदर का जूस इसमें ऐड किया था, क्योंकि जिनके बालों को burgundy कलर चाहिए तो हमने यहाँ पे दो तरीके से बना के रखा है, क्योंकि अगर मैं दोनों दिखाने लगूंगी तो वीडियो और भी ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो आप लोग बोर हो जाओगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे बता देती हूँ, केवल आपको इसमें चुकंदर का जूस ऐड करना था तो कलर कुछ इस तरीके से दिखेगा और काफ़ी अच्छा कलर दिखेगा। तो ओवरनाइट तक आप रखोगे तभी आपको ऐसा कलर मिलेगा। फिर उसके बाद से आप हम यहाँ पे उंगली को अपने टेप करके दिखा देते हैं कितना अच्छा कलर भी आ रहा है। कलर भी बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा आ रहा है। तुरंत मैंने लगाया और तुरंत निकाल दिया तो कितना प्यारा कलर आया है। अगर आप इसको लगाओगे अपने बालों में 2 से 3 घंटे के लिए तो आपके बालों में कितना प्यारा कलर आएगा आप खुद ही इमेजिन कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने इसको रख दिया है। अब यहाँ पे कलर देख सकते हो। अब आपको अपने बालों में अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने का जो तरीका है वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। जैसा कि आपको पता होगा कि आपके बालों में किसी तरह का ऑयल वगैरह ना लगा हो। अगर ऑयल लगा रहेगा तो आपके बालों में जो कलर है वो जैसा चाहते हो आप वैसा कलर नहीं आएगा। तो आप अपने बालों को अच्छे से शैम्पू कर लीजिए। शैम्पू करने के बाद से झाड़ लीजिए, जब ये सूख जाए तो सूखने के बाद से उसको पार्टीशन में कर लीजिए। ऐसे पार्टीशन में करके उसको कंघी से आप अप्लाई कीजिए, लगा के फिर कंघी से अप्लाई कर लेंगे। तो ऐसे करने से क्या होगा कि ऊपर से लेके नीचे तक के बालों में आपके अच्छे से अप्लाई हो जाएगा। और उसको 2 से 3 घंटे के लिए जितना टाइम आप चाहो उतना टाइम छोड़ दीजिए सूखने के लिए। जब भी आपका सूख जाए या फिर पॉलीथीन से कवर कर लीजिए। सादे पानी से आपको धोना है। सादे पानी से धोने के बाद नाइट में आपको अच्छे से हैवी ऑयलिंग करना है। ऑयलिंग करने के बाद से सुबह में आप अपने बालों को शैम्पू कीजिए, जिससे कि आपके बाल बहुत